Hello friends, social science के अपने लास्ट वीडियो में हमने मानव की उत्पत्ति देखी कि कैसे उत्पत्ति हुई थी मानव की, पहले कैसे था, और इतिहास का वर्गीकरण देखा। ठीक है कि इतिहास का वर्गीकरण कैसे किया गया है, किन किन पार्ट्स में किया गया, वो सारी चीज़ें हमने देख ली थी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे नदी घाटी सभ्यताओं की। नदी घाटी सभ्यता से मतलब यही होता है कि जो नदियों के किनारे जो सभ्यताएँ विकसित हुई हैं वही कहलाती है नदी घाटी सभ्यता। ठीक है, तो इसके बारे में जान लेते हैं। विश्व की प्राचीन सभ्यताएँ नदियों के किनारे विकसित हुई क्योंकि नदियों के समीप पीने व सिंचाई के पानी की उपलब्धता थी, खाद्य पदार्थों की उपलब्धता थी। नदी की घाटियों में विकसित होने के कारण इन्हें नदी घाटी की सभ्यता कहते हैं। नदी की जो घाटी है उसमें ये सभ्यताएँ विकसित हुई थी, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, नदी घाटी की सभ्यता कहते हैं। अब ये नदियों के किनारे क्यों विकसित हुई? क्योंकि नदियों के किनारे क्या होता है, जो भूमि होती है वो उपजाऊ होती है। भूमि उपजाऊ होगी, पीने का पानी मिल जाएगा, सिंचाई के लिए पानी उपलब्ध हो जाएगा, ठीक है, खाद्य पदार्थ जो होते हैं उनकी उपलब्धता होती है। इसलिए ये जो ज़्यादातर जो सभ्यता होती है वो नदियों के किनारे विकसित होती हैं, इसीलिए इन सभ्यताओं को नदी घाटी की सभ्यता कहा जाता है। कई सारी हैं, उनके नाम देखेंगे हम धीरे धीरे। तो ये सभ्यताएँ जो है निम्नवत हैं। पहली है सिंधु घाटी सभ्यता जो सिंधु नदी के किनारे विकसित हुई। दूसरी है मेसोपोटामिया की सभ्यता जो दजला और फरात नदी के किनारे विकसित हुई। फिर है मिस्र की सभ्यता जो नील नदी के किनारे विकसित हुई। फिर है चीन की सभ्यता जो हांगवो या यांगटिसी क्यांग नदी के किनारे विकसित हुई थी। ठीक है, तो इनके नाम याद रखना और नदियों के नाम जरूर याद रखना कि कौन सी सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई थी। ठीक है, जैसे दजला और फरात नदी के किनारे पूछ ली जाती है तो मेसोपोटामिया की सभ्यता जो है वो दजला और फरात नदी के किनारे विकसित हुई थी। अब एक एक करके इनके बारे में हम पढ़ेंगे आगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता की। एक ही चीज़ है, ठीक है, इसे इंडस वैली सिविलाइजेशन भी कहते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता विश्व की सबसे पुरानी सभ्यताओं में से एक है। ठीक है, जितनी भी पुरानी सभ्यताएं हैं उनमें से एक है कौन सी, सिंधु घाटी सभ्यता। इसका विकास कहाँ हुआ? तो सिंधु नदी के साथ साथ और कई नदियों के किनारे हुआ था। इसे हड़प्पा सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो याद रखना कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो विश्व की सबसे पुरानी नदी घाटी सभ्यताओं में से एक है। इसका विकास कहाँ हुआ? तो सिंधु नदी के किनारे हुआ। साथ ही साथ और भी कई नदी थी उनके किनारे भी विकास हुआ इनका, और इसे हम लोग हड़प्पा सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। इसके प्रमुख केंद्र कौन से हैं? तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, रोहड़, रोपड़, लोथल, कालीबंगा, धौलीवीरा आदि। मतलब ये सारे शहर हैं या कह सकते हैं पुराने नगर हैं जो इसके प्रमुख केंद्र हैं, मतलब ये मिले हैं हमें उस सभ्यता में। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता में हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, रोपड़, लोथल, कालीबंगा, धौलावीरा आदि। ठीक है, और भी काफ़ी हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का पहला नगर हड़प्पा था। ठीक है, पहला जो नगर इसमें खोजा गया वो उसका नाम था हड़प्पा, इसलिए इसे लोग हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं, जिसे 1921 में दयाराम साहनी ने खोजा था। ठीक है, किसने खोजा था इसे? तो 1921 में दयाराम साहनी ने सिंधु घाटी सभ्यता का पहला नगर हड़प्पे हड़प्पा को खोजा था। ठीक है, ये चीज़ याद रखना। और क्या चीज़ याद रखनी है, देखिए इसकी सीमा भी है, जैसे क्या है, ये चीज़ देख रहे हैं आप। ठीक है, इसकी जो दक्षिणी सीमा है हड़प्पा सभ्यता की उसे हम लोग दायमाबाद कहते हैं। उत्तरी सीमा को मांडा कहते हैं जो जम्मू कश्मीर में स्थित है।
जो पूर्वी सीमा है उसे आलमगीरपुर कहते हैं, जो मेरठ में मिलती है, ठीक है, हिंडन नदी के किनारे। जबकि अगर पूर्वी पश्चिमी सीमा की हम बात करें तो वो कहलाती है सुतका गेंडेर, ठीक है, जो बलूचिस्तान या दास्क नदी के किनारे विकसित है, ठीक है। तो सारी चीज़ें याद रखना कि जो पूर्वी सीमा है वो कहाँ पर है, तो आलमगीरपुर है, हिंडन नदी के किनारे, ठीक है, मेरठ में ये स्थित है। दक्षिणी सीमा दैमाबाद है जो महाराष्ट्र में स्थित है। और पूर्वी सीमा की बात, सॉरी पश्चिमी सीमा की बात करें तो सुतका गैंडेर है, इसकी पश्चिमी सीमा जो कि बलूचिस्तान में मिलती है, दास्क नदी के किनारे स्थित है। और उत्तरी सीमा की बात करें तो वो मांडा कहलाती है जो कि जम्मू कश्मीर में स्थित है और चिनाब नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। अब हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख नगर देख लेते हैं हम। तो हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख नगर अगर बात करें गुजरात में, तो गुजरात में कौन-कौन से नगर पाए जाते हैं हड़प्पा के, तो फेमस आपको याद रखने हैं लोथल, सुरकोटदा, धौलावीरा, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। रंगपुर भी यहाँ पर पाया जाता है, लेकिन फेमस कौन सा है, तो लोथल और धौलावीरा सबसे फेमस है। हरियाणा की बात करें तो इसमें राखीगढ़ी, बिरदाना, बनावली आदि पाए जाते हैं, तो आपको इसमें राखीगढ़ी याद रखना है। पंजाब की अगर हम बात करें तो पंजाब में रोपड़ याद रखना आप लोग और बाड़ा, ठीक है, तो रोपड़ जो है वो फेमस है। महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो इसमें दायमाबाद क्योंकि दक्षिणी सीमा थी। उत्तर प्रदेश की बात करें तो आलमगीरपुर जो कि पूर्वी सीमा थी, ठीक है, जो कहाँ मिला है, मेरठ में मिला है। जम्मू कश्मीर में उत्तरी सीमा मांडा है, इसलिए मांडा याद रखना। और राजस्थान में कालीबंगा याद रखना, ठीक है, ये फेमस है। और बालाथल भी एक जगह है। तो अब देखिए एक चार्ट बनाया, अगर आप इसे अच्छे से पढ़ लेते हैं तो ऐसे क्या है कि जो बाकी एग्जाम भी हैं जो होते हैं कंपटीशन वाले, तो उसमें भी आपको फ़ायदा रहेगा। लेकिन अभी मैं इसमें खाली इंपॉर्टेंट बताऊंगा आपको, खाली उन्हीं को याद रखना है, ठीक है। इसमें एक तरफ स्थल, स्थल दिए गए हैं, ठीक है, प्लेसेस दिए गए हैं हड़प्पा सभ्यता की। उसके बाद वर्तमान स्थिति दी गई कि प्रेजेंट टाइम में वो किस जगह पे पहुंचते हैं, मतलब किस जगह में आते हैं, अंतर्गत आते हैं। वर्ष बताया गया कि किस वर्ष उसकी खोज हुई थी, उत्खननकर्ता किसने उसकी खोज की और किस नदी के किनारे वो स्थित है। तो सबसे पहले आपको हड़प्पा याद रखना है। हड़प्पा जो है प्रेजेंट टाइम में इसकी स्थिति कहाँ पे है, तो मॉन्टगोमरी जगह है पाकिस्तान में, वहाँ पर ये स्थित है। 1921 में दयाराम साहनी ने इसे खोजा था और ये रावी नदी के किनारे स्थित है। दूसरा है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में ये सिंध का लरकाना जिला है, ठीक है, ये कहाँ पर पड़ता है, तो ये पाकिस्तान में पड़ता है। राखाल दास बनर्जी ने इसकी खोज की थी 1922 में और ये सिंधु नदी के किनारे स्थित है। फिर है सुतका गेंडेर। सुतका गेंडेर की अगर हम बात करें तो बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का ही हिस्सा है वहाँ पर ये पड़ता है। 1927 में आर एल स्टाइल ने इसे खोजा था, ठीक है, दास्क नदी के किनारे ये स्थित है। उसके बाद आपको याद रखना है कालीबंगा। कालीबंगा जो है राजस्थान में स्थित है। ए घोष ने इसकी खोज की थी, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है, उन्नीस सौ तिरपन में इसकी खोज हुई थी। और ये किस नदी के किनारे है, तो घग्गर नदी के किनारे है। आलमगीरपुर, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश का, इसलिए अच्छा याद रखना इसे, मेरठ में है। उन्नीस सौ अट्ठावन में किसने, यज्ञदत्त शर्मा ने इसकी खोज की थी और हिंडन नदी के किनारे ये स्थित है, ठीक है। उसका धौलावीरा याद रखना। धौलावीरा जो है वो गुजरात में है। 1990 में इसकी खोज हुई थी, किसने की, तो रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी, या आर एस बिष्ट आप याद रखना, इन्होंने की थी। और इस, ठीक है, ऐसे करके आप इन चीज़ों को याद रख सकते हैं। और अगर हम बात करें अब हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख स्थल और उनसे प्राप्त साक्ष्य देख लेते हैं, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के जो प्रमुख नगर हैं, जो स्थल है सॉरी, और उनमें कौन-कौन से साक्ष्य मिले उनकी बात कर लेते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसलिए अच्छे से पढ़ेंगे इसे। सबसे पहला है कि स्वास्तिक चिन्ह जो है, ठीक है, ये कहाँ पर मिला था? तो ये हड़प्पा से मिला था, ठीक है। स्वास्तिक चिन्ह कहाँ से मिला? हड़प्पा से नगर। क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि हड़प्पा सभ्यता में जो स्वास्तिक चिन्ह है वो किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो वो हड़प्पा हड़प्पा से प्राप्त हुआ था। तांबे की जो इक्का गाड़ी थी उसके अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए थे? वो भी हड़प्पा से हुए थे। हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत जो है अन्नागार थी, जो कहाँ मिली थी? तो वो मोहनजोदड़ो में मिली थी, ठीक है। जो सबसे बड़ी इमारत थी वो क्या थी? अन्नागार थी, ठीक है। ऑप्शन में स्नानागार भी देखने को मिलेगा, लेकिन अन्नागार जो था वो सबसे बड़ा था, ठीक है। तो अन्नागार कहाँ मिला है? मोहनजोदड़ो में मिला है। फिर देखिए मोहनजोदड़ो से एक बृहत स्नानागार मिला है, ये चीज़ याद रखना, बृहत स्नानागार कहाँ से मिला है? तो मोहनजोदड़ो से मिला है। फिर है कि मोहनजोदड़ो से कांसे की एक नर्तकी की मूर्ति मिली है, इससे पता लगता है कि इन्हें कांसे का ज्ञान था, ठीक है। कांसे की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली? तो ये भी मोहनजोदड़ो से मिली है। मोहनजोदड़ो से एक मोहर मिली है, कहाँ से मिली है? तो मोहनजोदड़ो से, जिस पर पुरुष समाधि की स्थिति में बैठा है और चारों ओर अनेक जानवर हैं। इस पुरुष की तुलना पशुपतिनाथ से की गई है। ये चीज़ याद रखना कि पशुपतिनाथ जो है, ठीक है, पशुपतिनाथ जो है, इनकी मुद्रा कहाँ से मिली है, उनकी मोहर कहाँ से मिली, तो ये भी मोहनजोदड़ो से मिली है। चन्हूदड़ो की अगर हम बात करें तो मनका निर्माण की कारखाना जो है उसका साक्ष्य मिला है कहाँ से? चन्हूदड़ो से, ठीक है। चन्हूदड़ो में क्या है कि मनके बनते होंगे, ऐसा कारखाना वहाँ पर मिला है, ठीक है। तथा लिपस्टिक का भी साक्ष्य मिला है कि लिपस्टिक भी यूज़ ये लोग जो है यूज़ करते थे। सुरकोटदा से घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं, ठीक है। सुरकोटदा नामक स्थान है, वहाँ से क्या मिले? तो घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं। जुते हुए खेतों के साक्ष्य कहाँ से मिले? तो ये कालीबंगा से मिले हैं। और कालीबंगा का अर्थ क्या होता है? तो काली चूड़ियाँ, ठीक है। ये राजस्थान में स्थित है कालीबंगा, और इसका अर्थ होता था काली चूड़ियाँ, और यहाँ पर जुते हुए खेतों के साक्ष्य मिले हैं। अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ से मिले? तो ये भी आपको कालीबंगा से ही मिले हैं। लोथल और सुरकोटदा हड़प्पा सभ्यता के दो बंदरगाह थे, ठीक है। इन्हें गोदीवाड़ा भी कहा जाता है। तो लोथल और सुरकोटदा क्या थे? हड़प्पा सभ्यता के दो बंदरगाह थे, जिनसे क्या है एक स्थान से दूसरे स्थान लोग जाते थे, ठीक है। ये बंदरगाह था। नोट करने वाली जो चीज़ें हैं उन्हें भी देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये भी। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी कहा जाता है, ठीक है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को क्या कहा जाता है? तो जुड़वा बहन कह सकते हैं, जुड़वा राजधानी है, ठीक है। तो ये कहा जाता था। हड़प्पा सभ्यता का आकार कैसा था? तो त्रिभुजाकार था, ठीक है। अगर हम देखें मैप में इसे तो ये त्रिभुजाकार था, ठीक है, कुछ इस तरीके का बनता था ये। हड़प्पा सभ्यता कैसी थी? तो मातृसत्तात्मक थी, ठीक है, मतलब माता जो थी वो मुख्य थी घर में, ठीक है, तो इसे मातृसत्तात्मक कहा गया। हड़प्पा सभ्यता कैसी थी? तो कांस्य युगीन थी, कांसा का यूज़ होता था उस समय और ये कांस्य युगीन थी, ठीक है। कुछ चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं, ये सारी वहाँ पे मिली, ये अन्नागार है, स्नानागार है, ठीक है, ये कहाँ मिला है? तो ये भी मोहनजोदड़ो में मिला है। अब सिंधु घाटी सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता की कुछ विशेषताएँ देख लेते हैं कि कैसी विशेषताएं थी, कैसे नगर निर्माण वहाँ पर देखने को मिले, कैसा स्नानागार देखने को मिला। तो काफ़ी चीज़ें जो विशेषता हैं सिंधु घाटी सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता की वो देख लेते हैं। इसमें पहला पॉइंट आएगा नगर निर्माण योजना। ये क्वेश्चन आता है 2016 में ये पूछा गया, ठीक है, 18 में पूछा गया, तो इसे अच्छे से पढ़ लेना।
तो नगर निर्माण योजना की बात करें तो इस सभ्यता में नगर जो है वो सुव्यवस्थित बने थे। नगरों की जो सड़कें थी वो सीधी और चौड़ी थी, ठीक है, ऐसी नहीं थी तिरछी विरछी बनी हो या पतली बनी हो, तो अच्छी खासी बनी थी, सीधी थी और चौड़ी थी। सड़कें जो है एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, ठीक है, 90 डिग्री पे जो सड़कें हैं एक दूसरे को काटती थी। भवन निर्माण की अगर हम बात करें तो मकान जो है वो सड़क के किनारे बने हुए थे। इस सभ्यता में मकानों को बनाने में पक्की ईंटों का प्रयोग किया जाता था, यानी कि पक्की ईंटों से भी ये लोग परिचित थे और पक्की ईंटों के ही घर बने हुए थे। प्रत्येक मकान में कुआँ और स्नानागार था, ठीक है, मतलब जितने भी मकान थे उसमें स्नानागार देखने को मिलेगा और आपको कुआँ देखने को मिलेगा। जल निकासी की व्यवस्था भी बहुत अच्छी थी, यानी कि बहुत व्यवस्थित थी, ठीक है। तो ये तो नगर निर्माण योजना हो गया। स्नानागार की अगर हम बात करें तो स्नानागार जो है वो ग्यारह दशमलव आठ आठ मीटर लंबा, सात मीटर चौड़ा और दो दशमलव चार तीन मीटर गहरा था। इसकी दीवारें व फर्श जो थी वो ईंट की बनी थी। इसमें नीचे जाने के लिए सीढ़ियाँ लगी थी। स्नानागार की अगर हम बात करें तो जो मिला है वो ग्यारह दशमलव आठ आठ मीटर लंबा था, साठ मीटर चौड़ा था और दो दशमलव चार तीन मीटर गहरा था। इसकी जो दीवारें थी और फर्श जो थी वो ईंटों की बनी हुई थी। इसमें नीचे जाने के लिए क्या थी, सीढ़ियाँ थी। अन्नागार की अगर हम बात करें 2023 में इसके बारे में पूछा गया है, तो सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी जो इमारत थी वो अन्नागार थी। इसकी अगर लंबाई देखें तो पैंतालीस दशमलव सात एक मीटर ये लंबा था, पंद्रह दशमलव दो तीन मीटर ये चौड़ा था। यहाँ गाँव से लाया गया अनाज जो है इकट्ठा करते थे, ठीक है। तो अन्नागार क्या था, एक तरीके से इसमें जितना भी अनाज वगैरह था वो इकट्ठा किया जाता था। अब सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग हैं उनका सामाजिक जीवन देख लेते हैं कि इनका सामाजिक जीवन जो है वो कैसा था। हड़प्पा सभ्यता जो थी वो मातृसत्तात्मक थी, तो मैंने कहा जो माता है वो प्रमुख होती थी। आहार की अगर हम बात करें तो हड़प्पा सभ्यता के लोगों की सर्वाधिक प्रिय फसल कौन सी थी, जौ की थी। सबसे पहली फसल भी उगाई गई थी जौ, ठीक है, तो और सबसे प्रिय फसल भी जौ मानी गई है। गेहूँ, चावल, कपास, खजूर, मटर, तिल, सरसों आदि फसलों के भी साक्ष्य मिले, मतलब इन फसलों के भी साक्ष्य मिले, लेकिन प्रमुख प्रिय फसल कौन सी बताई गई है, जौ बताई गई है। और ये कैसी सभ्यता थी, तो मातृसत्तात्मक थी। इस समय शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के भोजन का प्रचलन था, मतलब शाकाहारी भी लोग मिलते थे और मांसाहारी भी मिलते थे। वेशभूषा की अगर हम बात करें तो सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्र पहनते थे ये लोग। सोने, चांदी, तांबा और हाथी दांत के आभूषण पहनते थे, ठीक है। तो इन आभूषणों का भी इन्हें ज्ञान था, मतलब मेटल्स का भी ज्ञान था इन्हें। तो सोने, चांदी, तांबा और हाथी दांत के जो आभूषण थे वो पहनते थे। मनोरंजन की बात करें कि ये लोग मनोरंजन कैसे करते थे, तो नृत्य करके, आखेट यानी कि शिकार करके, संगीत और पाशे का खेल ये खेलते थे, ठीक है, इससे ये मनोरंजन करते थे। तो ये तो सामाजिक स्थिति होगी। आर्थिक जीवन की अगर हम बात करें सिंधु घाटी सभ्यता की 2017 और 16 में पूछा गया है, तो कृषि की बात कर लेते हैं। आर्थिक जीवन में अधिकांश जो जनता थी वो कृषि कार्य करती थी। वे लोग जौ, गेहूँ, चावल, खजूर, मटर, तिल, सरसों, कपास आदि की खेती करते थे, ठीक है। तो ये तो कृषि की होगी। पशुपालन की बात कर लें तो बकरी, कुत्ता, भेड़ आदि का ये पालन करते थे। इस सभ्यता में कई जानवरों के साक्ष्य मिले हैं, जैसे एक श्रृंगी बैल, भैंसा, भैंस, भेड़, बकरी, सुअर, कुत्ता, बिल्ली, गधा, ऊँट, हाथी आदि, ठीक है। तो इन जानवरों के यहाँ पर साक्ष्य मिले हैं।
अगर हम लोग व्यापार की बात करें तो ये लोग व्यापार कैसे करते थे? तो लोथल और सुरकोटदा जो है वो दो बंदरगाह थे, ठीक है। क्या थे? ये बंदरगाह थे। जल और थल दोनों मार्गों से ये व्यापार होता था, ठीक है। तो व्यापार में क्या है, लोथल और सुरकोटदा का हम यूज़ करते थे जो बाहरी देशों से हम व्यापार करते थे, क्योंकि ये बंदरगाह थे, और जल और थल दोनों मार्गों से व्यापार होता था। अब सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का धार्मिक जीवन देख लेते हैं कि धार्मिक जीवन कैसा था। तो हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे वो प्रकृति की पूजा करते थे, ठीक है। जो प्राकृतिक चीज़ें थी उनकी पूजा करते थे, जिसके तहत धरती, वृक्ष, नाग, जल, अग्नि आदि को पूजते थे। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में असंख्य देवी देवताओं की मूर्तियां मिली हैं जो मातृ देवी और प्रकृति देवी की हैं, ठीक है। मतलब एक आध मूर्तियाँ, कई सारी मूर्तियाँ भी मिली हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, मातृ देवी कह देते हैं या प्रकृति देवी उन्हें जाना जाता है, ठीक है। इस नाम से हम उन्हें जानते हैं। और ज़्यादातर ये लोग प्राकृतिक चीज़ों की पूजा करते थे, जैसे धरती है, सूर्य है, चंद्रमा है, वृक्ष है, नाग है, जल, अग्नि आदि को ये पूजते थे। कई सारी देवी देवताओं की पूजे, अ, मूर्तियाँ वगैरह भी मिली हैं जिसे हम लोग मातृ देवी या प्रकृति देवी कहते हैं। अगर हम सिंधु सभ्यता की कला की बात करें कि कला के क्षेत्र में ये कैसे थे, तो सुनियोजित नगर एवं भवन उनकी कला का उदाहरण था। कैसा? तो सुनियोजित नगर की नगर इतने अच्छे बने थे, भवन इतने अच्छे बने थे, तो ये उनकी कला का ही एक उदाहरण था। मोहनजोदड़ो से नर्तकी की कांस्य की मूर्ति मिली है जो उनके कुशल कारीगर होने का प्रमाण है, ठीक है। जो नर्तकी की मूर्ति मिली है वो काफ़ी अच्छी है, तो उसे देखकर हम कह सकते हैं कि ये कुशल कारीगर होंगे। बर्तन पर मोहरों और विभिन्न प्रकार के चित्र उनकी चित्रकला को दर्शाते थे, ठीक है। जो बर्तन वगैरह मिले उन पर बहुत अच्छे अच्छे चित्र बने होते थे, तो इससे पता चलता था कि उनकी चित्रकला बहुत अच्छी थी। असंख्य मोहरें मिली जिन पर शान, गेंडा, चीता, हाथी की आकृति थी। सर्वाधिक मोहरों पर एक श्रृंगी बैल बना था, मतलब ज़्यादातर जो मोहरें मिली हैं वो एक श्रृंगी बैल उन पर बना हुआ था, ठीक है। तो इससे उनकी कला का पता चलता था। अब हम मृतक संस्कार की बात कर लेते हैं कि ये जब कोई मर जाता है तो उसका संस्कार कैसे करते हैं। तो ये तीन प्रकार से उनका संस्कार करते थे। पहला था पूर्ण समाधि। मृतकों को पूर्ण रूप से ज़मीन के अंदर गाड़ दिया जाता था और उनकी समाधि बना दी जाती थी। तो पूर्ण समाधि में यह है कि ज़मीन के अंदर गाड़ देते थे जो मर जाता है, ठीक है, फिर उसकी समाधि बना देते हैं। दूसरा है आंशिक कर्म। आंशिक कर्म में क्या है कि पहले मृतक को खुले में पशु पक्षियों के लिए छोड़ दिया जाता था, बाद में बचे अवशेष को पात्र में भरकर भूमि में गाड़ दिया जाता था। तो पहले क्या, अगर कोई मर गया तो पहले तो हम उसे पशु पक्षियों के लिए छोड़ देंगे कि वो खा पी लें, अपना पेट भर लें, उसका जो भी अवशेष बचते थे उसे हम लोग भूमि में गाड़ देते थे पात्र में डाल के। और तीसरा है दाह कर्म। दाह कर्म की बात करें तो मृतक को चिता में जलाया जाता था और उसके अवशेषों को एक पात्र में भरकर जमीन में गाड़ दिया जाता था। तो ये था दाह कर्म, ठीक है, जो हिंदुओं में आज के समय में होता है। तो ये थे मृतक संस्कार उस समय के, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के। तो जितनी भी विशेषताएं थी वो कंप्लीट होती हैं और इसी के साथ ये टॉपिक भी कंप्लीट होता है। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जो नदी घाटी सभ्यता है उसके बारे में, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ते रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video.